दोस्तों नमस्कार, NCERT गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 7.1 के प्रश्न संख्या 10 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 10 है, एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु एक्स कॉमा वाई बिंदुओं तीन कॉमा छः और माइनस तीन कॉमा चार से समदूरस्थ है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे तीन बिंदु हैं, एक दो तीन, इसका नाम दे देते हैं P, इसका Q और इसका R, ठीक है। और ये जो Q बिंदु है, यह बिंदु P से भी उतनी ही दूरी पर है जितनी कि R से है, यानी कि इसका दूरी इससे भी उतना ही है और इससे भी उतना ही है, यानी कि यहाँ से यहाँ की दूरी बराबर है यहाँ से यहाँ की दूरी, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पी क्यू, क्या करेंगे, पी क्यू बराबर क्यू आर, ठीक है। और इसका निर्देशांक लिख लेते हैं, क्या है, देखिए इसका है एक्स कॉमा वाई और इसका है तीन कॉमा छः और इसका है माइनस तीन कॉमा चार, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक बार इसका दूरी निकालना है, ठीक है, बराबर करना है, और एक बार इसका दूरी निकालना है, ठीक है। तो लिखेंगे हल, माना कि बिंदु Q क्या है, x कॉमा वाई बिंदुओं P क्या है तीन कॉमा छः और R ये है माइनस तीन कॉमा चार से समदूरस्थ है, समदूरस्थ, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना है कि दूरी सूत्र का प्रयोग करना है और लिखेंगे, अर्थात देखिए P से Q की दूरी, ठीक है, P से Q की दूरी बराबर है Q से R की दूरी, Q से R की दूरी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, फार्मूला लगाना है। देखिए x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर बराबर, यहाँ भी वही फार्मूला लगेगा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए हमें चलना है पी क्यू में, इसलिए पी से क्यू में चलेंगे, ठीक है। तो ए हो जाएगा एक्स वन, ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि एक्स में से तीन को घटाना है और वाई में से छः को घटाना है, ओके। तो यहाँ लिखेंगे एक्स माइनस तीन और इसका वर्ग करेंगे प्लस वाई माइनस छः इसका वर्ग करेंगे बराबर इधर आ जाएंगे, ठीक है। अब हमें चलना है क्यू आर में, किस में चलना है, क्यू आर में चलना है। तो ए है एक्स वन और ए है एक्स टू, ए है वाई वन और ए है वाई टू, ठीक है। तो लिखेंगे माइनस तीन में से घटाना है एक्स को और इसका वर्ग करना है प्लस चार में से वाई को घटाना है, चार माइनस वाई, ठीक है। अब एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर करना है तो एक्स माइनस तीन में एक्स माइनस तीन से गुना करना है, एक्स माइनस तीन और एक्स माइनस तीन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए ये भी प्लस में है और ये भी प्लस में है तो प्लस प्लस क्या होता है, प्लस होता है। एक्स में एक्स से गुना करेंगे तो एक्स का स्क्वायर प्लस माइनस माइनस तीन से एक्स में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा तीन एक्स। अब इसका गुना करेंगे तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस तीन में एक्स से गुना करेंगे क्या हो जाएगा तीन एक्स माइनस माइनस प्लस तीन तिया नौ, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस तीन दूना छः एक्स प्लस नौ, क्या आया एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस नौ, एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस नौ, ठीक है। ये प्लस है तो यहाँ भी प्लस देंगे। अब हमें करना है y माइनस छः का होल स्क्वायर, यानी y माइनस छः में y माइनस छः से गुना करना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा, देखिए y माइनस छः में y माइनस छः से गुना करना है, ठीक है। तो ये प्लस में है, प्लस प्लस क्या हो जाएगा प्लस, y में y से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा y square plus minus minus छः में y से गुना करेंगे तो हो जाएगा छः वाई प्लस माइनस माइनस छः में y से गुना करेंगे तो छः वाई माइनस माइनस प्लस छः एक छत्तीस, ठीक है। जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस छः छः बारह वाई प्लस छत्तीस, यानी क्या हो गया वाई स्क्वायर माइनस बारह वाई प्लस का छत्तीस, ये इधर आ गया, बराबर है तो बराबर देंगे, फिर इधर चलेंगे, ठीक है। माइनस तीन माइनस एक्स का वर्ग करना है, यानी माइनस तीन माइनस एक्स में माइनस तीन माइनस एक्स से गुना करना है, तो ये हो जाएगा माइनस तीन माइनस एक्स माइनस तीन माइनस एक्स, ठीक है। तो क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस तीन तिया नौ माइनस माइनस प्लस तीन में एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा तीन एक्स माइनस माइनस प्लस तीन में एक्स से गुना करेंगे तो तीन x minus minus plus x में एक्स से गुना करेंगे तो एक्स के स्क्वायर क्या हो जाएगा, जोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर तीन तीन क्या हो जाएगा छः एक्स प्लस तीन तिया नौ, ठीक है। तो ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ, ठीक है। प्लस है तो प्लस देंगे। अब चार माइनस वाई का स्क्वायर करना है, यानी चार माइनस वाई में चार माइनस वाई से गुना करना है, ठीक है। तो देखिए चार माइनस वाई में चार माइनस वाई से गुना करना है, ठीक है। ये प्लस में है तो प्लस प्लस क्या हो जाएगा प्लस चार चौके क्या हो जाएगा सोलह प्लस माइनस माइनस चार में वाई से गुना करेंगे तो चार वाई प्लस माइनस माइनस चार में वाई से गुना करेंगे तो चार वाई माइनस माइनस प्लस वाई में वाई से गुना करेंगे तो वाई स्क्वायर, जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस चार चार आठ वाई प्लस का सोलह, क्या हो गया वाई स्क्वायर माइनस का आठ वाई प्लस का सोलह, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, रूट को हटाना है और दोनों तरफ हटाना है, तो लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर से रूट हट जाएगा, तो यहाँ बच जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस का नौ प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का बारह वाई प्लस का छत्तीस, और बराबर के बाद जो संख्या प्लस में है उसको बराबर से पहले माइनस में लिखना है और माइनस वाले को बराबर से पहले प्लस में लिखना है, ठीक है। तो क्या है, प्लस का एक्स स्क्वायर तो ये हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, प्लस का छः एक्स तो माइनस का छः एक्स, प्लस का नौ तो माइनस का नौ, प्लस का वाई स्क्वायर तो ये हो जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर, माइनस का आठ वाई तो ये हो जाएगा प्लस का आठ वाई, और प्लस का सोलह है तो ये हो जाएगा माइनस का सोलह बराबर शून्य। अब यहाँ पे आप समझ सकते हैं, देखिए प्लस के एक्स स्क्वायर से माइनस का एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, प्लस के वाई स्क्वायर से माइनस का वाई स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए माइनस का छः एक्स और माइनस का छः एक्स क्या हो जाएगा, माइनस का बारह एक्स। अब देखिए प्लस का नौ और माइनस का नौ ये भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। माइनस का बारह वाई और प्लस का आठ वाई तो क्या होगा, माइनस का चार वाई, ठीक है। प्लस का छत्तीस और माइनस का सोलह तो क्या बचेगा, प्लस का बीस बराबर शून्य। और अगर हम यहाँ पे कॉमन लेते हैं, कॉमन वही संख्या लेते हैं जो तीनों को काट सके यहाँ पे, ठीक है। तो माइनस का चार कॉमन ले लेते हैं तो इसमें क्या बचेगा, चार तिया बारह एक्स, माइनस कॉमन लेते हैं तो अंदर का साइन चेंज होता है, माइनस तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। चार कॉमन ले लिया है इसलिए क्या बचेगा, इसमें वाई बचेगा, और बाहर माइनस कॉमन लिए हैं तो इसका साइन चेंज हो जाएगा प्लस से तो क्या हो जाएगा, माइनस चार पंचे बीस बराबर शून्य। तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं अतः x और y में क्या है, तीन एक्स प्लस वाई माइनस पाँच बराबर शून्य अभीष्ट संबंध है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।